आखिर कार वो माफिया पुलिस के हत्ते चड़ी गया जिसको लेकर उत्तर प्रदेश और उत्राखंड पोले सामने सामने थी वो माफिया जिस पर पहले 50,000 का इनाम था और फिर बाद में से 1,000,000 रुपे कर दिया गया तो आज वो किस्सा हम आपको बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपका भी दिमाग चुकरा सकता है यूपे में अपराधियों के खिलाव कितनी सकती है ये किसी से चिपी नहीं है टीवी स्कीन पर जो वीडियो आप देख रहे हैं वो बुद्वार की खटना ना सिर्फ वीडियो है बलकि इस वीडियो में आप उस गोली की आवाज भी सुन सकते हैं जिसने उत्राखंड और यूपे पुलिस को आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया उत्राखंड की सीमा पर है काशिपुर का भरतपुर गाउं जहां 13 अक्टूबर की शाम मुरादबाद की पुलिस एक माफिया जफर का पीछा करते वे पहुँची इसी दोरान गोली चली और एक महिला की मौत हो गई प्लॉक प्रमो गुर्जाद गुलर की पत्नी गुर्चीत की मौत हो गई है उत्राखंड पुलिस का आरोप है कि यूपे पुलिस बिनावर्दी के पहुँची थी आपको बता दें कि जिस माफिया जफर के घर यूपी पुलिस पहुंची उस पर रेट की माफिया गिरी करने का आरोप है और जिस केस में पुलिस ने तलाश की वो पिछली महीने का केस है तो इस पूरे मामने को लेकर बीते दो दिनों से उत्राखंड और यूपी पुलिस आमने सामने थी लेकिन आज सुबाही जो खबर सामने आई है उसके बाद उम्मीद है कि चीजे तस्वीर साफ हो सकती है अभी पागबाडा थाने में कैलसा रोड है जो दिली तिरफ जाती है वहां पे मुटबेड हुई है कपरादी के साथ चेकिंग के दौरान और इसमें यही बताया गया है कि यह व्यक्ति जफर है जो कि वांचित सा एकलाक रुपाई नाम मिलाते इसको ठाकर दोरा काशिपूर इंसिडेंट में और अभी इसका प्रात्मिक उप्चार चल रहा है विसरत बातें से प्रात्मिक उप्चार के बाद ही अनिजानकारी मिलेगी और अभी जिल अस्पित प्राइग है और समानित जुह है जेस्ट ब्लॉक प्रमूख है तो सुना अपने डियाईजी सहाँ में क्या कहा वह कह रहे हैं कि ब्लॉक प्रमूख एक सम्मानित व्यक्ति हैं इस पर हम इसलिए जो डाल रहे हैं क्योंकि इस वाक्य को लेकर ववाल मचा हुआ है क्या सच मे इसा है हम आपको कुछ तस्वीरे दिखा रहे हैं आप खुद ही अंदाजा लगा लिजेगा कि ब्लॉक प्रमूग क्या वाकई एक सम्मानित व्यक्ति हैं इन्हें देखिए और समझी है कि किसी व्यक्ति पर इतने मुकदमे दर्ज हैं तो वो सम्मानित कैसे हो सकता है तो क्या पर उत्तर प्रदेश के मुरादबाद मंडल के डियाई जी शरब मात्वूर ने बताया है कि मुरादबाद पुलिस टीम को बंदग बनाया गया उनकी हत्यार चीनले गए दो पुलिस कर्मियों को गोली लगी कुल पांश लोग खायल है डियाई जी ने बताय कि उत्राखन पुलिस टेस घटनामिक महिला की मौत की पुष्टी भी है अब हम पुस्की कर रहे हैं और उनके द्वारे जो है कि नड़को बंदग बनाया गया है इसले भी सिने गए और एसले छीनने के अंदर इसके अंदर एसले चाहिनरे का कहिना एका तेनी नहीं उसले गाईग और वाहां पर बे तस्री टी बिक की गईhin गई जिसके अंदर हम पुलिस के अंदर इंजर्ड है जिनका इलाज कॉस्मोस में चल रहा है अभी तक की घटना की एक जानकारी है इसमें और कोई चीट की पुष्टी हुटी है तो मेरे द्वारा आपको अफगत करा आए जाए जीए स्टीट की पुष्टी उत्राखंड की पुलिस द्वारा की गई है कि वहां तर जो गटना हुई है उसमें वहां पर एक महिला के लुप्ती हुई है तो आपने दोनों डियाईजी की बास सुनी है चाहे वह उत्राखंड के हुँ चाहे वह यूपी के हुँ हमें मामला कुछ अटपटा सा लगा क्योंकि एक अपराधी को इस तरह से सम्मानित बताना क्या उत्राखंड पुलिस के लिए सही है और जो आरोप उत्राखंड पु तो इस पर वह कुछ भी कमेंट नहीं करना चाते थे इससे साफ होता है कि जिस घर में एसजी टीम पहुंची उस घर के मालिक पर आप राधिव मुकदमे दर्ज हैं इसलिए पुलिस वह आचानक पहुंचती है क्योंकि पहले से ही पुलिस को पता था और जो सवाल उठ्वा है कि बिना वर्दी के पोची तो एस जीटीम बिना वर्दी के होती है मैं यूपी पुलिस यह भी कह रहे है उट्वाज पहले से इसके बाद यह कारवाई की गई है इस पूरे मामने को लेकर हमारी टीम ने समझने की कोशिश की कि आके रेकबरादी किस्म पे शक्स को उत्र उत्राखंट की पुलिस और उत्रप्रदेश की पुलिस आमने सामने खड़ी नजार आ रही है। सबसे महतपूर चीज यह है कि उत्राखंट की पुलिस ये कहती भी नजार आ रही है कि वो एक सम्मानित परिवार था जिस परिवार के घर पर उतरप्रदेश की पुलिस पहुंची और उन्होंने वाँ फाइरिंग की लेकिन बड़ा सवाल ये भी है कि आखिरकार वो सम्मानित परिवार कौन है वो सम्मानित परिवार पे कितने मुकदमे है ये भी सवाल खड़े करता है लेकिन दूसरी तरफ जब कुमाओ रेंज के डि आई जी ने अपना बयान दिया तो वो भी यही कहते वे नजर आए कि वो जो हमारे यहां के जेस्ट ब्लॉक प्रमुक है गुर्टेज जो है बुलर जी यहां के रहने वाले सम्मानित नागरिक है और सम्मानित जेस्ट ब्लॉक प्रमुक है तो आपने सुना कुमाओ के डि आई जी निलेश आनत बढ़ने ने किस तरीके से भुलर परिवार को एक सम्मानित परिवार बताया जब कि इस परिवार के खिलाफ उत्तर प्रदेश में कहीं मुकदमे दर्ज है यानि कि यह तो साथ था कि इस परिवार के कहीं न कहीं इन तो वजा रही होगी लेकिन उससे भी बड़ा सवाल यह है कि खुद उत्तर प्रदेश पुलिस यह दावा कर रही है कि उन्होंने उत्तराखंड की पुलिस को सूचना दी थी इस दबिश से पहले और इसके साथ ही सभी चीजे उन्होंने पहले से ही देख ली थी क्योंकि उ अब पुलिस कर्मियों द्वारा जानकारी देख लेंगे इनके पासपश रूप से सुचना थी और यहां से वह भागा है आपने सुना क्या कहा उत्तर प्रदेश की पुलिस ने और क्या कहा कुमाउं रेंज के डि आईजी ने लेकिन जिस तरीके से कुमाउं रेंज के डि अब पुलिस के परवक्ता क्या कहते हैं जरा एक बार आपको वह भी सुना देते हैं देखे अभी इनामी बदमाश के लिए उत्रपदेश पुलिस का टीम आई है दबिश डाली है अभी उनका दोरह आप बता रहें कि उनका दोरह सुचना देगे उसको भी जांच कर लेंग तो आपने सुना किस तरीके से पुलिस के परवक्ताई कहते वे नजर आ रहे हैं कि पूरे मामले की जांच कराई जाएगी उत्तरप्रदेश की पुलिस जो दावई कर रही है जो बाते कर रही है उस पर भी जांच की जाएगी और जिस तरीके से जब उनसे ये सवाल पूछ में गल्थी किसकी क्या उत्राखंड पुलिस को इसकी जानकारे नहीं थी या फिर उत्रप्रदेश की पुलिस ने जानकारे पहले दी थी और इस घटना को अंजाम देने से पहले वो शेत्र में पहुंच गए थे जहां वो इनामि बदमाश पहले से ही मौझूद था अब पुलिस बात करती भी नजर आती है गरदम से सुभाज को और न्यूजबर इंडिया तो एक माफिया को पकड़ने गई पुलिस से पुलिस ही भिर जाती है और एक महिला की मौत हो जाती है हम गहरी समवेधना उस महिला के प्रती रखते हैं जिस महिला की इस गोली बारी में मौत हो गई है कई पुलिस कर्मी घाइल होए है अब ऐसे मिस सवाल है कि जस तरह से उत्राखन पुलिस आरोप लगा रही है योग पुलिस पर वो कितने सही है क्योंकि जिस व्यक्ति के घर पर गोरिया चली वो एक अपराधी है और मुरादाबाद पुलिस को पहने से सूचना थी कि यहाँ पर इनामी चीपा हुआ है जिसका पीछा करते करते हैं सोजी टीम वहाँ पहुंची है तो क्या माफिया को बचाने की कोशिश हो रही है या उसकी आड़ में दूसरे अपराधियों की पूल ना खुल जाए इस बात का डर उत्राखन पुलिस को है हम ऐसा नहीं कह रहें लेकिन जिस तरह से डियाई जी को बयान सामनी आये जिस तरह से अपराधियों को सम्मानित व्यक्ति कराया करार दिया जिस तरह से डियाई जी ने उस व्यक्तियों को सम्मानित बताया उसके बाद से ही उत्राखन पुलिस जो है वो सवालों के खेरे मे आ रही है लेकिन एक बार फिर से हम गहरी समय ना व्यक्त करते हैं उस महिला को लेकर जिस महिला ने अपनी पूरे मामले में जान कर आई है तो ऐसे में अब हम आखिर में यही कहेंगे कि अपराधी जिस माफिया का पीछा पुलिस कर रही थी आईसोजी कर रही थी वो अब गिरप्त में आ चुका है कई खुला से हो सकते हैं और जिस अपराधी को सम्मानित बताये जा रहा है उसके बारे में भी तमाम चीजें निकल कर सामने आ सकती है उमीद है कि उत्राखन पुलिस और यूपी पुलिस जिस बात को लेकर आमने सामने थी और जिस तरह के आरोप लग रहे थे वो आप साफ हो जाएंगे ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस वाल इंजिया